नमस्कार है दोस्तों चत्तीसगर की ताजा खबर में तो इस समय की बड़ी खबर सामने आई है सरकारी अस्पताल में डॉक्टर नस की दारू मुर्गा पार्टी पूरा मामला उतरदा के प्राथमिक स्वास्थि केंद्र का है परिजनों ने आरोप लगाया है कि डॉक्टर सहित कर्मचारी अस्पताल के अंदर ही होली पिकनिक पार्टी मनाने में व्यस्त है मरीजों को उनके हाल पर ही छोड़ दिया गया है जिले के पाली ब्लॉक के ग्राम पंचायत उतरदा के प्राथमिक स्वास्थि केंद्र का मामला है परिजनों ने बताया कि बेटी की इलाज कराने वे उतरदा के प्राथमिक स्वास्थि केंद्र पहुंचे थे जहां बेटी की कैलशियम की कमी होने पर मात्र एक सिर्फ और दवाई दे दी गई जिसके बाद मरीज सहत परिजनों को बाहर निकलने कह दिया गया डॉक्टर सहत सभी कर्मचारी अस्पताल के अंदर ही डीजे की धुन पर पिकनिक मना रहे थे उन पर होली का ऐसा खुमार चाया हुआ था कि मरीजों पर भी ध्यान नहीं दे रहे थे अस्पताल के अंदर होली पिकनिक पार्टी मना रहे डॉक्टरों का वीडियो वाईरल होने के बाद हड़ कम्प मच गया वीडियो में दिखाई दे रहा है कि कुछ महिलाय और पुरुष अस्पताल में पार्टी मना रहे है स्वास्थेकर्मी अस्पताल परिसर में ही गैस चूलहा और बरतन लेकर बैठे है अस्पताल में इलाज कराने पहुँचे मरीज के परिजनों ने इस पर आपत्ती जताई है आरोप लगाया है कि दारु मुर्गा पार्टी कर रहे थे डॉक्टरों पर काररवाई की मांग की है वही मामले में पाली BMO CL रात्रे ने डूटी पर तैनात RMA भवानी लाल थावाईत डॉक्टर दिलेश्वर सिंग चिकितसा अधिकारी मीनाक्षी राठोर RMA समस्थ स्टाफ को नोटिस जारी किया है जहां जाच कर आगे काररवाई करने की बात कही है